बदलते दौर में पासपोर्ट की ज़रूरत तेज़ी से बढ़ गई है, खासकर अंतर्राष्ट्रीय यात्राओं के लिए। इसके चलते लोग ऑनलाइन पासपोर्ट आवेदन करने के विकल्प को प्राथमिकता दे रहे हैं। हालाँकि इस प्रक्रिया में बढ़ते ऑनलाइन फ्रॉड ने आवेदकों के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। कई फर्जी वेबसाइट्स लोगों को गुमराह कर रही है और उन्हें ठगने का प्रयास कर रही है। इस मुद्दे पर देहरादून स्थित क्षेत्रीय पासपोर्ट अधिकारी Vijay Shankar Pandey से local18 ने बातचीत की और जाना कैसे फर्जी और असली वेबसाइट की पहचान कर सकते हैं।
देखिए, जहाँ तक विदेश मंत्रालय का प्रश्न है, हमारी एक ही अथराइज्ड वेबसाइट है जिसका एड्रेस है W W W dot passport India dot G O V dot in. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गलत मंशा से उन्होंने डॉट, जैसे हमारी वेबसाइट है जी ओ वी डॉट इन, इससे मिलते जुलते डोमेन उन्होंने बना रखे हैं। तो बहुत बार एप्लीकेंट्स समझ नहीं पाता है कि अथराइज्ड वेबसाइट कौन सी है और वो किस पे क्लिक कर रहा है, तो गलती से उस रूट पर चला जाता है। तो मेरा उसको सुझाव ये है कि वो अथराइज वेबसाइट जो मैंने बताया उसी पर ही एक्सेस करके अपना रजिस्ट्रेशन करे और रजिस्ट्रेशन के उपरांत यूज़र आईडी पासवर्ड बनाकर उसी पर ही लॉगिन करके अपना आवेदन सबमिट करे। जी।
सर, कौन-कौन सी ऐसी वेबसाइट है जो आमतौर पर फर्जी दिखाई देती है, कैसा उसमें पहचान कर सकते हैं आप?
देखें, यदि कोई भी आवेदक हमारी वेबसाइट W W W dot passport India dot G O V dot in खोलेगा तो खोलते ही एक पॉपअप आता है। उस पॉपअप पे दो एडवाइजरीज लिखी हैं, एक तत्काल आवेदन के बारे में है और दूसरा जो ये Fake websites हैं उसके बारे में। तो उसमें सारे वो डोमेन्स, मतलब वो लिस्ट पूरी नहीं है बट उस प्रकार की बहुत सारी डोमेन वाली वेबसाइट्स हैं जो और भी हो सकती हैं, तो उसमें से कुछ का उल्लेख उस पॉपअप में किया गया है जिसमें dot O R G, dot G O V dot in की जगह डॉट इन ऐसे करके डोमेन्स हैं जो कि उससे मिलते जुलते हैं।
सर, उत्तराखंड से कोई ऐसा कोई मामला सामने आया है जो फर्जी वेबसाइट पे लॉगिन किया हो, उसमें आवेदन किया हो, लेकिन आपके ऑफिस पहुंचकर वो पासपोर्ट की मांग करता हो कोई लड़का या कोई आदमी?
नहीं, अभी विगत शीघ्र में तो ऐसा कोई मामला हमारी संज्ञान में नहीं आया, लेकिन पिछले वर्षों में ऐसे बहुत सारे केसेस जरूर आए थे जिसमें ये कहा गया था कि उन्होंने ऑनलाइन आवेदन किया और इसका भुगतान किया और इसके बाद वो लिंक उनको आगे नहीं ले जा सकी। तो ऐसे केसेस को जैसे ही जब भी वो प्राप्त हुए, हमने उसको मंत्रालय जो कि वेबसाइट का कंट्रोल है जिसके पास, उसको हमने अग्रेसित कर दिया अग्रिम कार्रवाई के लिए। और यही स्थिति है। आज भी अगर कोई ऐसा आवेदक आता है तो उसको हम इस टाइप की अगर शिकायत आती है तो उसको मंत्रालय के तुरंत संज्ञान में लाकर अगली कार्रवाई के लिए अनुरोध करते हैं हम लोग।